नमस्कार दोस्तों रणमंच कहानियों का में आपका स्वाधत है तो कहानियों का सिलसिला सुरू करते हुए लिजिये सुनते हैं सुवद्र कुमारी चौहान की कहानी एकादश शहर भर में डौक्टर मिस्रा के मुकावले का कोई डौक्टर न था उनकी प्रैक्टिस खूब चढ़ी बड़ी थी जश्ष्री हाथ के एक साथी वे बरे बिनोध प्रिये मिलनसार और उदार भी थी उनकी प्रशन्नमुख और उनकी उतसाह जनक बातें मुर्दों में भी जा लगता था वे रोगी के साथ इतनी घंश्टता दिखलाते जैसे बहुत निकट संबंधी या मित्र हो कभी कभी तो बिमार की उदासी दूर करने के लिए उसके हिर्दे में विश्वास और आसा का संचार करने के लिए रोगी के पास घंटों बैट कर ना जाने कहां कहां की बा जाने के लिए दौर पड़ते और सबसे अधिक बच्चों को अपने पास घीच लेने का आकर्शन उनके पास था उनके जेब की मीठी गोलियां जिन्हें वे केवल बच्चों के ही लिए रखा करते थे वे होमियोपैतिक चिकित सक थे बच्चे उनसे मिलकर दवा बीना खाय मानते ही ना थे इसलिए उन्हें सदा अपने जेब में बीना दवा की गोलियां रखनी पर दी एक दिन इसी प्रकार बच्चों ने उन्हें आघेरा आज उनके तांगे पर कुछ फल और मिठाई थी जिसे डॉक्टर साहब की एक मरीज ने उनके बच्चों के लिए रख दि किया उन बच्चों में एक दस वर्स की बालिका भी थी जिसे डॉक्टर साहब ने पहली ही बार अपने इन छोटे-छोटे मित्रों में देखा था बालिका की मुखाकरती और विशेश कर आँखों में एक ऐसी भूली और चूपती हुई मुहकता थी कि उसे अस्वरन रखने के लिए उसके मुँ की ओर दूसरी बार देखने की आवशकता न थी दूसरे बच्चों की तरह डॉक्टर साहब ने उसे भी मिठाई देने के लिए हाथ बढ़ाया किन्तु बालिका ने कुछ लज्जा और कुछ संकोच के साथ सिमट कर सिर हिलाते हुए मिठाई लेने से इ जगा दो लड्डू देते हुए उससे फिर बरे प्रेम के साथ लेने के लिए आगरा किया बालिका ने फिर सिर हिला कर और सुईकृती की सूचना दी तब डॉक्टर साहब ने पूछा क्यों बीटिया मिठाई क्यों नहीं लेती आज एका दशी है आज भी कोई मिठाई खा आता है डॉक्टर साहब हस परेए और बोले यह इतने बच्चे खा रहें सो में आदमी खा सकते हैं और यह और थे नहीं खाती हमारी दादी कहती है कि हमें यहाता सी के दिन अन्न नहीं खाना चाहिए तो तुम्हेका दशी करती हो क्यों नहीं? हमारी दादी कहती है कि हमें नेम धरम से रहना चाहिए डॉक्टर सहाब ने दीन में बहुत से रोगी देखे बहुत से बच्चों से प्यार किया और संभवता दिन भर हुआ बालिका को भूले भी रहे किन्तु रात को जब सोने के लिए लैंप बुझा कर वे खाट पर लेटे तो बालिका के स्मिर्ती उनके सामने आगे वह लज्जा और संकोज भरी आँख वह भोला किन्तु द्रड निस्चाई चेहरा वह मिठाई ना लेने की असुकृती का चित्र उनकी आँखों के सामने खिच गया बाद में डॉक्टर साब को मालूम हुआ कि वह एक दूर के मुहले में रहती है उसका पिता एक गरीब ब्रहामन है जो वहीं किसी मंदिर में पुझारी का काम करता है अभी दो वर्स हुए जब बालिका का बिबा हुआ था और बिबा के च्छा महीने बाद ही वह बिधवा भी हो गई बिधवा होते ही पुरानी पर्था के अमसार उसके बाल काट दिये गए थी यही कारण था कि उसका सिर मुंडा हुआ था उस पडिवार में दो बिधवाएं थी एक तो पुझारी की बूडी मां दूसरी या अभागनी बाली का एक का जीवन अंधकार पुर्ण भूत काल था जिसमें कुछ सुख स्मृतियां धूंदली तरिकाओं की तरह चमक रही थी दूसरी के जीवन में था अंधकार पुर्ण भविश्यर प्रंतु संतोस इतना ही था कि वह बाली का अभी उससे अपरचित थी दोनों की दीन चरिया साथ और दस वर्ष की अवस्थाओं की दीन चरिया एक सीहित संपर्ण, पूर्ण और कठोर थी बेचारी बाली का नह जानती थी कि अभी उसके जीवन में संजम और यौवन के साथ जुद्ध छिड़ेगा इस घटना को हुए प्राया दस वर्ष बीत गए डॉक्टर सहाब उस सहर को अपनी प्रैक्टिस के लिए और प्याप्त समझ कर एक दूसरे बरे शहर में चले गए यहां उनकी डॉक्टरी और भी चंकी वे गरीब अमीर सभी के लिए सुलब थी बरा शहर था सभी सोसाइटियों की भी खासी धूम रहती और हर एक सभा सोसाइटिय वाले यह चाहते कि डॉक्टर मिस्रा सरी के प्रभावशाली और मिलंसार बेक्ती उनकी सभा के सदस्य हो जाए किंदू डॉक्टर साहब को अपनी प्रैक्टिस से कम फुर्सत मिलती थी वे इन बातों से दूर ही दूर रहा करते थी इसी समय शुद्धी और संगठन की चर्चा ने जोड पकड़ा सतापदियों से सोय हुए हिंदूों ने जाना कि उनकी संख्या दीनों दीन कम होती जा रही है और विधर्मियों की विशेश कर मुसल्मानों की संख्या बेहिसाब बढ़ रही है जदी यही करम चलता रहा तो डेर सो बर्स में बात हिंदूस्तान में हिंदूों का नाम मात्र भले ही दा जाए किन्तू हिंदू तो कहीं ढूंडे से भी न मिलेंगे सभी मुसल्मान हो जाएंगे इसलिए धर्म भरस्ट हिंदू और दूसरे धर्म बालों को फिर से हिंदू बनाने और हिंदूों की संखठन की सबको आवशक्ता मालूम होने लगी आड़े समाज ने बहुत बड़ा आयोजन करके दस पांच शुद्यां भी कर डाली हिंदू समाज में बड़ी हल्चल मच गई बहुत से खुश थे और बहुत से पुराने खयाल वाले इन बातों को अनरगल समझते थे उधर मुसल्मान भी उत्तेजित हो उठे तंजीम और तबलीग की अस्थापना कर दी गई इन्तु डॉक्टर मिस्रा पर इसका परभाव कुछ भी नत परता हिंदू और मुसल्मान दोनों ही समान रूप से उसके पास आते थे और दोनों की चिकिसा दर्तचित होकर करते दोनों जाती के बच्चों को समान भाव से प्यार करते उनकी आखों में हिंदूओं का शुद्धी संगठन और मुसल्मानों का तंजीम तबलीग बेर्थ के उत पात थे एक दिन डॉक्टर साहब अपने दवा खाने में बैठे थे कि एक घबराया हुआ बैक्ती जो देखने से बहुत साधारन परिस्थिती का मुशल्मान मालूम होता था उन्हें बुलाने आया डॉक्टर साहब के पूछने पर उसने बतलाया कि उसकी इस्त्री बहुत ब कारण वह बहुत बिमार हो गई तब रहमान उसे अपने घर लिवा लाया लेकिन दीनों दीन तब्यत खरावी होती जाती है डॉक्टर साहब उसके साथ तांगे पर बैठ कर बिमार के ओदेखने के लिए चल दिये एक तंग अली के मोर पर तांगा रुक गया यहीं जरद आ जो दो तीन जगह से फटा हुआ था उस पर किसी ने पान की पीक मार दी थी जिससे मटियाला सा लाल धबा बन गया था सामने जरा सी छपरी थी और बीच में एक कोठरी यही कोठरी रहमान के सोने उठने बैठने की थी और यही रसोई घर भी थी रहमान बीरी बनाया करता गीले दीनों में यही कोट्री वीरी बनाने का कारखाना भी बन जाती थी, क्योंकि छपरी में बोचार के मारे बैठना मुस्किल हो जाया करता था। बाद में वे रहमान के बुलाने पर अंदर गए, उनके अंदर जाते ही एक मुर्गी जैसे नवागंतुक के भै से कुरकुराती हुई, पंक फटफडाती हुई, डॉक्टर साहब के पैरों के पास से बाहर निकल गए। फेफरे को देखा, प्रंदुसिवा कमजोरी के और कोई बिमारी उन्हें न देख पड़ी। वे बोले, इन्हें कोई बिमारी तो नहीं है, यह सिर्फ बहुत ज्यादा कमजोर है, आप इन्हें शोरबा देते हैं। रामान, शोरबा यह जब ले तब ना, मैं तो कह कह के तंग आ गया हूँ, यह कुछ खाती ही नहीं, दूद और सबुदाना खाती हैं, इससे कहीं ताकत आती है। क्यों डाक्टर साहब? क्यों? डाक्टर साहब ने पूछा, क्या इन्हें शोरबे से परहेज है? रामान, परहेज क्या होगा डाक्टर साहब? कहती है कि हमें हजब ही नहीं होता। डाक्टर साहब ने हास करका, वाह! हजब कैसे नहोगा? हम तो कहते हैं सब हजब होगा। डाक्टर साहब इतनी महरबानी और किजियेगा कि शोरबा इन्हें आप अहीं पिला जाई है। क्योंकि मैं जानता हूँ कि यह मेरी बात कभी न माने की। डाक्टर साहब रहमान की इस्त्री की तरफ मुड कर बोले, कहिए आप हमारे कहने से तो शोरबा थोड़ा सा ले सकती हैं ना? हजम कराने का जिम्मा हम लेते हैं। उसने डाक्टर के आगरा का कोई उत्तर नहीं दिया, सिर्फ सिर हिला कर और सुकृति की सुचना ही दी। उसके मुग पर लज्जा और संकोच के भाव थे। उसका मुग दूसरी तरफ था, जिससे साफ जाहिर होता था कि वो डाक्टर के सामने अपना मुग धांक लेना चाहती। डॉक्टर साहब ने फिर आगरा किया, आपको आज मेरे सामने थोड़ा शोर्वा लेना ही परेगा, उससे आपको जरूर फायदा होगा। इस पर भी उसने औस्विकृति सुचक सिर हिला दिया, कुछ बोली नहीं। इतने से ही डॉक्टर साहब हतास नहोने वाले थी। पिछवारे साफ करने गया। इसी अपसर पर उसकी इस्तरी ने आखे उठाकर अत्यंत कातर द्रिष्टी से डॉक्टर साहब की और ताकते हुए कहा। डॉक्टर साहब मुझे माख करे, मैं शोर्वा नहीं ले सकती। स्वर कुछ परचित सथा और आखों में एक विशेश चितवर जिससे डॉक्टर साहब कुछ चकराए, एक धुंदली सी एस्मिर्ती उनके आखों के सामने आ गई, उनके मुझ से अपने आप ही निकल गया। क्यों? छलकती हुई आखों से इस्त्री ने जबाब दिया, आज एक आदशी है। डॉक्टर साहब चौक से उठे, विसफारित नेत्रों से उसकी और देखते रह गए। उसी दिन से डॉक्टर मिस्रा भी शुद्धी और संगठन के पक्षपाती हो गए। तो अभी आप सुन रहे थे शुद्रा कुमारी चौहान की कहानी एक आदशी। आपके आसपास भी ऐसी घटना घटती होगी। जदी आपको ऐसी घटना मिले तो आप मेरे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट अवश्य करें। तथा मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। सपोर्ट के लिए धन्यवाद।